हेलो फ्रेंट्स कहीं बार क्या होता है कि हमारा जो रेडियेटर है ना रेडियेटर की वज़े से हमारी गाड़ी हीट होती है रेडियेटर का काम होता है गाड़ी को ठंडा रखना तो रेडियेटर में बहुत सारे फॉल्ट हो सकते हैं यह चोक भी हो सकता है इसमें आपने तो दिर आर लॉट ऑफ रिजन सो उन्हीं में से एक रीजन है हीटिंग थर्मो स्टेट का रुक जाना जिसकी वज़े से जो प्रोपर हीटिंग टेंपरेचर पर जो थर्मो स्ट्राइट वाल्व जो खुलना चाहिए वह नहीं खूल पाता है और आपका फैन नहीं चल पाता ह है तो आज हम देखते हैं कि थर्मोस्टाइट वाल को हम चेक कैसे कर सकते हैं एक ऐसा हमने कोई भी डिबा ले लेना है और उसके अंदर हम थर्मोस्टाइट वाल को खोल के इसमें रख लेंगे कुछ भी इसको टेमपरेचर पर गरम कर सकते हैं और उस टेमपरेचर तक हमने इसको गरम करना है जब तक इसका बॉयलिंग पॉइंट नहीं आता है बिकोज जब हमारी गाड़ी जब चलती है जब उसमें जो कॉलेंट सर्कुलेट करता है तो इतना हथ तक जरम हो जाता है कि वो थर्मोस्टाइट वाल को इंडिकेट करता है अपन ए पर्टिकुलर टेमपरेचर थर्मोस्टाइट वाल हैस तो बी उपन तो कहीं बारी थर्मो स्टेट वाल खराब होने की स्थीति में वो खुलता नहीं है इंडिकेशन प्रोपर फैन को जाता नहीं है जिससे की फैन नहीं चलता और गाड़ी हमारी ओवर हीट हो जाती है तो उसी को चेक करने के लिए यह तरीका है यह देखिए जब इसका बालिंग पॉइंट एकदम से आ गया है वाटर का तो इसको खाली करेंगे हम इसमें देखेंगे कि नीचे से अगर थर्मो स्टेट वाल खुलता है तो नीचे से पानी आना चाहिए अभी हम देख रहे हैं इसको कि यह किस टेंपरेचर पर आ रहा है खुल रहा है थर्मो स्टेट वाल खुल एक घाड़ी का अपना एक डिफरेंट टेंपरेचर होता है बट वो खुलना जुरूर चाहिए किसी भी टेंपरेचर पर ठीक है यह देखिए पानी एकदम बिलकुल बॉयलिंग टेंपरेचर इसका आ चुका है इवन मौर दन बॉयलिंग तो गाड़ी में भी कुलन्ट का यही हाल होता है जब गाड़ी चलती है बिकोज वहां पे बहुत सारा प्रेशर क्रियेट होता है यह देखिए थर्मो स्टेट वा कराब है ठीक है हम तर्मो स्टेट वाल भी चेंज कर देते हैं ठीक है फिर भी हमें और कुछ प्रोब्लम आती है यह देखिए यह देखिए थर्मो स्टेट वाल खुल रहा है पानी